Hello guys, welcome to our channel itibrains। तो गाइज आज जो है एग्जामिनेशंस आप लोग के CITS का एग्जाम हुआ है, जो कि आप लोग का फर्स्ट शिफ्ट मॉर्निंग शिफ्ट जो था, जो कि आप लोग का 9 बजे से लेकर के 11 बजे तक एग्जामिनेशंस हुए हैं। तो उसके कुछ क्वेश्चंस जो है लड़कों ने मुझे भेजा है और ख़ुद भी मैं सेंटर पे गया था, तो वहाँ क्या क्या पूछा गया है क्वेश्चंस, सारे क्वेश्चंस लगभग लगभग जो है मेरे पास उपलब्ध हैं। आप लोग को डिस्कस कर देते हैं ताकि आप लोग को पता चल सके कि क्या क्या क्वेश्चंस आ रहा है। बात कर लेंगे तो 25 क्वेश्चन जो पूछा गया है नॉन टेक या फिर आप लोग का जो है मैथ्स और रीजनिंग से ही सिर्फ दिया गया है, ठीक है ना, साइंस से पूछा गया है ना जनरल नॉलेज से पूछा गया है। उसके बाद 75 क्वेश्चन जो है आपके ट्रेड से पूछे गए हैं, ठीक है, ट्रेड थ्योरी से आपका क्वेश्चन पूछा गया था। तो हम लोग जो है 25 क्वेश्चन नॉन टेक वाला भी देखेंगे और जो है Electrician और वायरमैन का भी क्वेश्चन देखेंगे। तो बात कर लेते हैं जो कॉमन जो क्वेश्चंस था, जो कि 25 क्वेश्चंस जो थे जो कि आपका नॉन टेक का था, तो उसमें से देख लीजिए कुछ कुछ क्वेश्चंस जो कि मुझे मिल पाए हैं, I mean लड़कों ने व्हाट्सअप किया था। तो देख लीजिए यहाँ पे जैसे पहला क्वेश्चन दिया गया था, बहुत ही आसान क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि 85 प्लस 75 ब्रैकेट में दिया हुआ है और मल्टीप्लिकेशन में 0.6 plus 0.7 is equal to what, इसको सॉल्व करना था गाइस। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं, आंसर आपका 208 आ जाता है। तो जो जो बच्चे एग्जाम दिए हैं वो भी अपना मैच कर लीजिएगा कि आप लोग का क्या हो रहा है, कितना सही कर किए हैं या नहीं किए। देखिए एक क्वेश्चन ये था कि आपसे पूछा गया था कि 86% ऑफ कितना, ठीक है, ऑफ कितना जो है 559 के इक्वल होगा। यहाँ x मान लेते हैं, यहाँ से सॉल्व कर लेते हैं, x का आपका जो मान निकल के जो है वैल्यू समथिंग आ जाता है इसमें। I think यहाँ पे जो है सॉल्व किया गया था, तो इसको बस सिंपली आपको सॉल्व करना है। 86, okay, 86 into x divide by 100 equal to 559। यहाँ से x का मान निकाल लीजिएगा, वही आपका आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। और इसमें क्या पूछा गया है कि बोला गया था कि एक नंबर को उसके 2/3 भाग से, ठीक है, एक नंबर मान लेते हैं, कोई नंबर है x है, ठीक है, x कोई नंबर है, अब उसका क्या था 2/3, उसी नंबर का जो है 2/3 का गुना जो है कितना होता है 86 होता है, तो वो नंबर कौन सा होगा। तो यहाँ से x का मान आप लोग सॉल्व कर लेते तो यहाँ जो है आंसर सिंपली सॉल्व करने पे आंसर आपका आ जाता है। यहाँ पे देखिए कैलकुलेशन, क्योंकि अभी मैं जस्ट बना रहा हूँ तो क्वेश्चंस आप लोग को बता रहे हैं, सिंप्लीफिकेशन आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा, कुछ है नहीं इतना, ये आ जाएगा नीचे, यहाँ कट जाएगा 4 और 3, मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आ जाएगा 9 और 4 3 12, तो आंसर कितना होता है 129 हो जाता है, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन हो गया। उसके बाद कुछ और एक क्वेश्चन देख लीजिए, रीजनिंग पे कुछ क्वेश्चन दिया हुआ था कि DA को बोला जाता है GC बोला जाता है, तो फिर NK को क्या बोला जाएगा, NK को क्या बोला जाएगा। देखिए D जो है यहाँ से जो है 2 लेटर के बाद G आता है, ठीक है, और A जो है एक लेटर के बाद आता है। उसी तरह से यहाँ पे जब आप इसको सॉल्व कीजिएगा तो आपको जो है आंसर मिल जाएगा, MQ कर समथिंग जो है आएगा, MQ answer आ जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि 9 kg जो है एप्पल, ठीक है, 9 kg Apple, ठीक है, उसका प्राइस दिया हुआ था 450 रुपीज़, 450 रुपीज़ दिया हुआ था। तो उसी तरह से पूछा गया कि 13 kg Apple का प्राइस कितना होगा। सिंपली था, यूनिटरी मेथड से आप लोग कर लेते, 1 kg का निकाल लेते तो कितना आता, 450 डिवाइड बाय 9, और फिर 13 का क्या होता है इंटू 13 कर लेते हैं, सॉल्व कर लेते। बहुत ही आसान क्वेश्चन था गाइस। देखिए मैथ का बात करूंगा, मैथ और रीजनिंग का तो बेहद ही आसान क्वेश्चन पूछा गया था, जिसमें से कि एक क्वेश्चन में गलती भी है जो कि आपको मैं दिखा देता हूँ, वो क्वेश्चन था। और ट्रेड से जो है एवरेज क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा टफ भी क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा है। लेकिन मैथ और रीजनिंग जो है, रीजनिंग से फिर भी कम क्वेश्चन है, मैथ से थोड़ा ज़्यादा क्वेश्चन लगा। तो आप लोग जो है बेफिक्र होकर जाइए एग्जाम देने, बहुत अच्छा पेपर आप लोग का जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, आगे का क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए दिया था एक रीजनिंग से क्वेश्चन दिया था कि रोड जो है, रोड क्या है, कार है, और कार क्या है, ट्रेन है, ठीक है, ट्रेन क्या है, स्कूल है, और फिर स्कूल जो है क्या है, हाउस है, और हाउस क्या है, ऑफिस है। तो पूछा गया था कि बच्चे कहाँ पढ़ते हैं, तो बच्चे कहाँ पढ़ते हैं, स्कूल में पढ़ते हैं, लेकिन आंसर क्या होता है, ट्रेन आंसर हो जाता है इसका, ठीक है, आंसर क्या होता है, ट्रेन होता। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, रीजनिंग का था कि तालाब, ठीक है, तालाब में पानी के बारे में बोला गया था कि रुका हुआ पानी, तालाब क्या है, रुका हुआ पानी, ठीक है। तो उसी तरह से जो नदी होता है, नदी के लिए क्या ऑप्शन सही रहता है, तो वहाँ पे अलग अलग ऑप्शंस थे जहाँ कि आप लोग को सही में क्या सही ऑप्शन क्या जाता है, चलता हुआ पानी या बहता हुआ पानी, वही उसका आंसर हो जाता। चलिए अगला क्वेश्चन इस तरह से कुछ दिया हुआ था कि रेक्टेंगल का जो है पेरीमीटर और एरिया से क्वेश्चन आया हुआ था। रेक्टेंगल का जो एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ होता है, और जो पेरीमीटर होता है वो क्या होता है, 2 इंटू L plus B। तो यहाँ पे क्या किया गया था कि आपको जो है एरिया दिया हुआ था और यहाँ पे ब्रेड्थ दिया हुआ था 7, ठीक है, ब्रेड्थ 7 दिया हुआ था और लेंथ बोल दिया था कि 2 गुना है और एरिया भी दे दिया गया था। तो उससे आपको फिर क्या पूछा गया था कि लेंथ बताइए कितना होगा। तो सिंपली इसको सॉल्व कर लेते, 7 इंटू इधर हो जाता, इसका 2 गुना है उसका वैल्यू निकाल लेते और फिर यहाँ पे एरिया के टर्म्स में इसको सॉल्व करके निकाल लेते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन था। और एक जो है इससे क्वेश्चन था आप लोग का जो है रेक्टेंगल से एक और क्वेश्चन था। देखिए इसमें जो है पेरीमीटर का क्वेश्चन पूछा गया था, मतलब परिमाप का क्वेश्चन पूछा गया था, जिसमें से कि आप लोग का जो है वैल्यू दिया हुआ था, पेरीमीटर का वैल्यू दिया दिया था और लेंथ वही 2x करवा रहा था, ठीक है, लेंथ जो है 2x और ब्रेड्थ जो है 17 7 कुछ था। अब यहाँ पे क्या होता है 2 इंटू इतना करते, पेरीमीटर का मान रख देते और यहाँ पे जो है आप लेंथ का वैल्यू जो कि x मान है l यहाँ से सॉल्व करके इजीली निकाल लेते। तो ये लेंथ जो पेरीमीटर का फॉर्मूला याद रखिएगा, हो सकता है आप लोग के फेज में जो है आप लोग के शिफ्ट में स्क्वायर का पूछ दिया जाए। तो खैर ये देखिए एक क्वेश्चन और क्या आया हुआ था, एक क्वेश्चन था कि 360 पेंसिल, ठीक है, 360 पेंसिल जो है 6 साल तक, 6 साल तक रिक्वायरमेंट है, ठीक है, 6 साल तक के लिए ज़रूरत है। तो बोल रहा था कि कितना डजन पेंसिल का 14 ईयर्स तक जो है रिक्वायरमेंट होगा। तो इसको भी सिंपली आप यूनिटरी मेथड से 1 साल का रिक्वायरमेंट निकाल लेते थे, 360 डिवाइड बाय 6 कर लेते और फिर 14 साल का तो गुना 14 करना था, सॉल्व करते जो भी वैल्यू आता उसको फिर 12 से भाग लगा देते, ठीक है। तो आंसर समथिंग, आंसर आपका समथिंग कुछ आएगा, देख लीजिएगा, उसमें तो कुछ क्वेश्चन पूरा मुझे भेजा नहीं गया है, लेकिन इस तरह का कुछ क्वेश्चन था। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन था कि 4 लड़के हैं, 4 नोटबुक खरीदते हैं जिसमें कि अलग अलग पन्ने हैं, लाइक 420 किसी में है, किसी में 310 है, किसी में 205 है, 15 है, इस तरह से कोई 4 संख्या थी, ठीक है, 210 था। अब कहा गया कि इन चारों का जो है एवरेज निकालने के लिए, तो इन सबको जोड़ देते हैं, इस सबको जोड़ देते हैं, सबको जोड़ करके डिवाइड बाय 4 कर देते हैं, यहाँ से आपका आंसर इसका आ जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन जो पूछा गया था, हाँ पूछा गया था, देखिए 8 मशीन, ठीक है, 8 मशीन जो है 2 दिन समय लेता है काम करने में, तो 48 मशीन जो है, 48 मशीन कितना समय लेगा कार्य को पूरा करने में, ठीक है, कार्य को पूरा करने में कितना समय लेगा। देखिए 8 मशीन कितना समय लिया, 2 दिन का समय लिया, ठीक है, तो 48 मशीनें उसी काम को कितने दिन में पूरा करेगी, ये क्वेश्चन एक आया हुआ था। चलिए एक जो है आपका प्रॉफिट लॉस से क्वेश्चन था, जहाँ की जो है एसपी दिया हुआ था, मतलब क्या का विक्रय मूल्य दिया हुआ था समथिंग, और लॉस दिया हुआ था आपको 10% दिया हुआ था, ठीक है, 10% लॉस दिया हुआ था। आपसे जो है क्रय मूल्य पूछ रहा था, मतलब सीपी पूछ रहा था, तो फॉर्मूला सिंपली लगा देते हैं यहाँ पे, ठीक है, सिंपल जो है फॉर्मूला में लग करके सॉल्व हो जाता है, ठीक है। सीपी बराबर एसपी इंटू जो यहाँ पे लॉस है तो हो जाएगा आपका 100 माइनस लॉस डिवाइड बाय 100, यहाँ से सॉल्व करके इसको फाइंड आउट कर लेते हैं। चलिए और तो कुछ क्वेश्चन नहीं है यहाँ पे। हाँ एक क्वेश्चन था इस तरह से आप लोग का जो है सिंपल इंटरेस्ट से क्वेश्चन दिया हुआ था, जहाँ की सिंपल इंटरेस्ट में जो वैल्यूज़ दिए हुए थे, लाइक 300 इंटरेस्ट था और प्रिंसिपल पूछा जा रहा था और रेट जो है 10 था और समय जो था 2.5 ईयर्स था, तो इसको कर लेते 5/2 हो जाता और डिवाइड बाय 100, यहाँ से पी का मान निकल जाता आपका समथिंग 1200 कुछ आएगा, देख लीजिएगा वो, क्योंकि डाटा को मैंने सॉल्व करा नहीं है तो ये चीज़ आप कंफर्म हो जाइएगा, ठीक है। चलिए तो ये गाइज आप लोगों को पता चल गया होगा कि किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए हैं, और मैथ में लगभग लगभग तो सभी क्वेश्चंस छू ही लिए हैं, क्योंकि मैथ इतना आसान था कि बच्चों को पूरा लगभग डाटा तक याद था। तो चलिए अभी यहाँ पे एक और क्वेश्चन रह गया, ठीक है। एक क्वेश्चन देखिए, यूनिटरी मेथड से बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, जहाँ की 15 दिन में जो है 15 दिन का खपत 45 kg चाय का है, ठीक है। तो पूछ रहा था कि 30 दिन में कितना खपत होगा, तो कितना सिंपली इसका 90 कर देते, गुना 2 कर देते, कितना होता है 90 kg। चलिए ये हो गया। अब आइए हम लोग बात कर लेते हैं ट्रेड से कुछ कुछ क्वेश्चंस जो पूछे गए हैं। तो ट्रेड में क्या क्या क्वेश्चन पूछा गया है देख लेते हैं उसको थोड़ा बहुत, क्योंकि ये क्वेश्चंस जो है आप लोग के अगले जो शिफ्ट होंगे हो सकता है कि उसमें क्वेश्चंस रिपीट भी हो, और नहीं तो आपको एक एवरेज जरूर पता चल जाएगा। देखिए गाइस, क्वेश्चन जो इसमें पहला क्वेश्चन जो पूछा गया था इस टाइप से बोला गया कि 12 वोल्ट का एक लैंप है, ठीक है, 12 वोल्ट का लैंप को आप सप्लाई कितना दीजिए, 230 वोल्ट का सप्लाई दीजिए, तो क्या होगा, बल्ब बहुत तेज़ी से ग्लो हो जाएगा, बहुत ज़्यादा ग्लो होगा, या फिर नहीं जलेगा, या फिर फ्यूज कर जाएगा, इस तरह से कुछ ऑप्शंस था। तो इसका आंसर क्या होता कि बल्ब जो है फ्यूज कर जाएगा, ठीक है, फ्यूज हो जाएगा, ये इसका आंसर जाता। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा इस टाइप से कुछ था कि देखिए एपरेंट पावर जो होता है ना, एपरेंट पावर का फॉर्मूला आपसे पूछा गया था, ठीक है, एपरेंट पावर का फॉर्मूला ये था क्वेश्चन। फिर तीसरा नंबर जैसे था कि आपका जो वाट मीटर होता है, वाट मीटर, वाट, ठीक है, वाट our energy meter, जो एनर्जी मीटर होता है वो किस तरह का इंस्ट्रूमेंट है, डिफ्लेक्टिंग इंस्ट्रूमेंट है या फिर आपका रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट है, इस टाइप का क्वेश्चन था। तो इसका आंसर गाइस जाता है आप लोग का रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट, ठीक है, रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट इसका आंसर सही होता। चलिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, 4 नंबर में बोला गया था कि न्यूट्रल जो आपका स्टार कनेक्शन होता है, तो इसमें जो न्यूट्रल होता है, ठीक है, न्यूट्रल कनेक्शन जो होता है, लेकिन स्टार क्या है, अनबैलेंस्ड है, ठीक है, अनबैलेंस्ड कंडीशन है, और जो है आपका ये जो न्यूट्रल है उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, बैलेंस्ड रहता है तो न्यूट्रल वायर, न्यूट्रल करंट जो होता है जीरो हो जाता है, लेकिन अनबैलेंस्ड केस में क्या होगा, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर देखिए 4 हो गया। पांचवा नंबर बोला गया था कि इंडस्ट्री और फ्लड्स में किस तरह का लाइटनिंग का यूज करते हैं, ठीक है, इंडस्ट्री और फ्लड्स में किस तरह का जो है लाइटनिंग्स का यूज करते हैं, डायरेक्ट या फिर इनडायरेक्ट, इस टाइप से ये पूछे गए थे। क्वेश्चन नंबर देखिए 7 था कि जो आपका बैटरी में जो चार्जिंग होता है, ठीक है, बैटरी में जो चार्जिंग होता है और लंबे समय तक उसको क्या कहा जाता है, तो आप लोग को पता होगा कि टिकलिंग जो होता है, टिकलिंग इफेक्ट्स उसको कहा जाता है, है ना, टिकलिंग इफेक्ट्स। चलिए क्वेश्चन नंबर 8 इस तरह से ही सारे क्वेश्चन तो नहीं है अवेलेबल, लेकिन हाँ फिर भी मोर और लेस 20 क्वेश्चन जरूर ही मिल जाएंगे आप लोग को। देखिए चार्जिंग ये बोला तो आपको बता दिए। उसके बाद एक क्वेश्चन आया हुआ है कि जैसे कोई सर्किट है, पैरेलल सर्किट है, ठीक है, पैरेलल सर्किट है, ये आपको पता है क्या है, पैरेलल सर्किट है। तो इसमें यदि कोई एक साइड, कोई एक ब्रांच ओपन हो गया तो उस केस में क्या हो जाएगा, उस केस में क्या होगा। तो इसमें ऑप्शन एक था जिसमें कि आपको टिक लगाना था कि जिसमें ओपन हुआ है उधर वाले से करंट का फ्लो नहीं होगा, है ना, यही था। फिर क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रिपीट भी होता है हमेशा, कि जो फायर एक्सटिंग्विशर होता है इलेक्ट्रिकल फॉल्ट्स के कारण जो यदि आग लगा है तो उसमें किस तरह का फायर एक्सटिंग्विशर यूज कीजिएगा। तो आपको पता है कि लिक्विड या फिर फोम वगैरह का तो हम लोग यूज नहीं करते हैं, इसमें आपको हेलोन टाइप मारना था, हेलोन टाइप, ठीक है, हेलोन टाइप इसका राइट आंसर जाता। चलिए क्वेश्चन नंबर 11, क्वेश्चन नंबर जो पूछा गया था कि हाँ डीसी शंट जो आपका जनरेटर होता है, डीसी शंट जनरेटर, वो 220 वोल्ट से 8 वोल्ट में आ गया, इसका क्या रीजन हो सकता है, क्यों ऐसा हुआ, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया, इसका आंसर देख लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 कह रहा है कि जो सोल्डर होता है, सोल्डर, ठीक है, सोल्डर बार बार जो यदि उसको आप मोल्टन स्टेज में लाते हैं, मतलब उसको आप गलाते हैं, रिपीटेड यदि मेल्टिंग करते हैं तो लेड और जो टीन होता है उसमें क्या फ़र्क पड़ेगा, मतलब लेड जो है, लेड का मात्रा कम हो जाएगा या फिर टीन का मात्रा कम हो जाएगा। ये क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है और कॉमन क्वेश्चन भी है। उसके बाद भी देखिए प्लायर्स के बारे में क्वेश्चन आया हुआ था कि जैसे कि आपका जो वायर होता है, यदि कम डायमीटर का वायर है उसको आप लोग किस वायर से, किस प्लायर से कट कीजिएगा। आंसर ऑप्शंस थे side cutting plier, round nose plier, flat pliers, ये सब था, ठीक है। तो इसमें आंसर क्या होता, कटिंग, साइड कटिंग प्लायर्स का हम लोग इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए एक क्वेश्चन था कि लूप्स बनाने के लिए, ठीक है, लूप्स बनाने के लिए लूप एंड होल्स मतलब कॉइल अथी करने के लिए, लपेटने के लिए या लूप्स बनाने के लिए किस तरह का प्लायर का, कौन से प्लायर्स का यूज किया जाता है। तो गाइस इसका आंसर क्या होता है, राउंड नोज प्लायर, ठीक है, राउंड नोज प्लायर का इसमें लोग इस्तेमाल करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर इसी तरह से मतलब कि 15, मतलब अब वो क्वेश्चन नंबर वैसे नहीं बता पाएंगे, मतलब जो जो क्वेश्चन आया हुआ है तो यहाँ देख लीजिए। और कुछ क्वेश्चंस है लाइक फॉल्ट का क्या रीजन होता है, ठीक है, फॉल्ट्स जो होते हैं घर में, इलेक्ट्रिकल फॉल्ट्स, उसका क्या रीजन हो सकता है। तो एक रीजन ये हो सकता है कि लूज वायरिंग हो गया है इस वजह से, ठीक है, लूज हो गया है कनेक्शन, इस वजह से हो सकता है। देखिए क्वेश्चन एक था कि C1 capacitor है, C2 capacitor है और सीरीज में है, किसमें है, सीरीज में है, तो उस केस में क्या होगा इक्विवेलेंट वैल्यू। तो सीरीज में आपको पता है C1 1/C1 plus 1/C2 ऐसे करके निकलता है, और जो इसका मान जो आएगा वो छोटे वाले कैपेसिटेंस से भी वैल्यू इसका क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर आगे का देख लेते हैं। कलर कोडिंग से एक क्वेश्चन दिया था, ठीक है, कलर कोडिंग से एक क्वेश्चन दिया गया था, आप लोग कलर कोडिंग जरूर देख के जाइएगा। चलिए उसके बाद फिर फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस में पूछा गया था। फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस जहाँ की एक ऑप्शन आप लोग को जो है सिल्वर वगैरह सब दिया हुआ था, तो यहाँ फेरोमैग्नेटिज्म वगैरह सब आप लोग पढ़ लीजिएगा, डायामैग्नेटिज्म, फेरोमैग्नेटिज्म, ये सब देख लीजिएगा। उसके बाद कैपेसिटेंस, कैपेसिटेंस की इकाई पूछी गई थी, ठीक है, 19। तो कैपेसिटेंस की इकाई सबको पता है आप लोग को क्या आता है, फैरेड होता है, ठीक है, फैरेड। ये क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर देखिए 20 यदि ये देखेंगे तो क्लॉ हैमर जो होता है, क्लॉ हैमर उसका यूज क्या होता है? तो क्लॉ हैमर जो है नेल्स वगैरह को वुडन पार्ट में यदि नेल्स वगैरह रहता है, कांटी वगैरह को निकालने के लिए हम लोग कौन सा हैमर का यूज करते हैं, क्लॉ हैमर। तो ये क्वेश्चन भी आज के एग्जाम में पूछे गए थे। उसके बाद हाँ, उसके बाद एक क्वेश्चन था आप लोग का कि लाइक 22 जो आपका इम्प्योरिटीज जो होता है सेमीकंडक्टर्स में, तो उसको क्या कहा जाता है और किस विधि से उसको किया जाता है, उसको क्या कहते हैं, इम्प्योरिटीज जो मिला है तो उसको क्या कहा जाता है? तो गाइस उसको कहा जाता है डोपिंग कहा जाता है, ठीक है, doping, DOPING। Question number अगला, ठीक है, अगला जो आया हुआ था पॉजिटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट पूछा गया था, पॉजिटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट। ऑप्शंस देख लीजिए, यहाँ पे देख लीजिएगा क्या क्या था। हालांकि इससे एक क्वेश्चन दिया गया था, नेगेटिव वाला तो कार्बन होता है, लेकिन पॉजिटिव पूछ दिया गया था इसमें। ओके, उसके बाद MMF की इकाई पूछी गई थी, MMF का यूनिट पूछा गया था क्या होता है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन जो इस तरह से पूछा गया था कि हाँ 6 पोल है, ठीक है, 6 पोल स्टार्टर मोटर में, ठीक है, इलेक्ट्रिकल डिग्री पूछा गया है कि कितना डिग्री होगा, ठीक है, कितना इलेक्ट्रिकल, देखिए लिखने में हमको थोड़ा बहुत ये हो रहा है लेकिन आप लोग ध्यान से सुन लीजिएगा, कितना इलेक्ट्रिकल डिग्री होगा ये पूछा गया था, ठीक है। तो इसका 1080 समथिंग इस तरह टाइप से आंसर कुछ शायद आएगा, मैं भी चेकआउट कर लीजिएगा। चलिए आगे क्वेश्चन यदि मैं बात करूं तो यहाँ पे जैसे आपका ये एक जैसे कैपेसिटर का ही क्वेश्चन था जहाँ की बोला गया था कि 2 फैरेड, ठीक है, 2 माइक्रो फैरेड के 4 कैपेसिटर्स हैं और उनको सीरीज में यदि लगा दिया जाए तो क्या वैल्यू आएगा। तो सिंपल इसको 1/2 + 1/2 + 1/2 + 1/2 4 बार कर देते हैं, आप सॉल्व करके आंसर इसको निकाल लेते हैं कितना आ रहा है। चलिए अगला कुछ क्वेश्चंस और देख लेते हैं, कुछ यदि मुझे भेजा गया तो अभी मैं ये कर रहा हूँ और साथ में कुछ क्वेश्चंस भी भेजे जा रहे हैं। तो गाइज यहाँ पे पोल माउंट एक क्वेश्चन था कि पोल माउंट जो ट्रांसफार्मर होता है, ठीक है, पोल माउंट ट्रांसफार्मर, तो उसमें किस तरह का कूलिंग किया जाता है, ठीक है, किस तरह का कूलिंग किया जाता है, वो क्वेश्चन पूछा गया है। ओके, उसके बाद आपका जो ट्रांसफार्मर का जो कोर होता है, ठीक है, ट्रांसफार्मर का जो कोर होता है, वो ट्रांसफार्मर का कोर का जो composition like steel plus silicon होता है, आपको पता है, तो इसका परसेंटेज पूछा गया था स्टील और सिलिकॉन का कितना होगा। वेल गाइज, अब तो कुछ क्वेश्चंस है नहीं, हालांकि लगभग आप लोग को यहाँ पे 30 क्वेश्चन से प्लस ही बताया गया है। तो 30 प्लस क्वेश्चंस कम नहीं होते हैं ट्रेड थ्योरी में आप लोग का जो इलेक्ट्रीशियन प्लस वायरमैन का, ठीक है, वायरमैन। और यदि नॉनटेक की बात करेंगे तो टोटल लगभग लगभग जो है 23 टू 24 क्वेश्चंस जो है आपको नॉनटेक में बता दिया गया है। तो होप गाइज कि आपको ये एनालिसिस जो आप देखे होंगे तो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा। और यही थे आज के क्वेश्चंस में भी जो आज जो पूछे गए हैं, ठीक है, यही सारे क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो आप लोग अपना ज़रूर कमेंट्स करके बताइएगा कि, हालांकि देख लीजिए एक बात और है कि और भी बच्चे मतलब क्वेश्चंस जो है मतलब 2-3 सेट में बनाया गया था, क्योंकि कुछ बच्चों का क्वेश्चन इससे टैली नहीं करेगा, कुछ बच्चों का करेगा, ठीक है, तो ये बात है। तो कुछ बच्चे कहेंगे कि हाँ यही सब आया था, कुछ बच्चे कहेंगे नहीं आया था, क्योंकि क्वेश्चन जो है मोर और लेस थोड़ा बहुत इधर उधर करके किया गया है। I mean जैसे कि एक के बगल दूसरा जो बैठा हुआ है उसका क्वेश्चन उससे नहीं मिल रहा है, कुछ कुछ फेरबदल किया गया था, चेंजेस कुछ कुछ उसमें किया गया है, ठीक है। हालांकि जो पैटर्न है यही है, और ये क्वेश्चन सारे आज के ऑथेंटिक जो कि फुल प्रूफ के साथ ये क्वेश्चन जो है आए हुए थे। तो गाइस चलिए देखेंगे अगला जो शिफ्ट होने वाला है उसका भी एनालिसिस बच्चे यदि सेंड करते हैं तो मैं आप लोग को वीडियो के माध्यम से ज़रूर बताऊंगा। तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको जो है RTI से जुड़ी तमाम तरह की जितनी भी अपडेट्स है, एग्जाम से रिलेटेड मटेरियल्स है, या फिर आपका जो है पढ़ाई से रिलेटेड जितना भी मटेरियल्स है, सारा कुछ प्रोवाइड किया जाता है। तो गाइस चलिए देखते हैं अगला एनालिसिस आता है तो उसमें आप लोग को ज़रूर मैं बताऊंगा। Thank you guys and best of luck for your exam.